हेलो गाइस तो मैं एक और प्रोड़क्ट की रिव्यू के साथ आ गई हूँ ये मैंने मंगबाया था कश्मीरी चाय का कैवा ये इन से ये जो करीमी है इन से तो अपी मैं बनाने लगी हूँ तो हम जो है मैंने दूद जो है वो बॉल कर लिया है ये देखें तो अब मैं इसमे जो है वो डालने वाली हूँ ताके मैं आपनों को दिखाऊं के एंड रिजर्ट के आता है पर मैं पी के बताऊंगी कि ये कैसा है तो आपनों से रिक्वेस्ट है कि अपनी सब्सक्राइब तो मैं चैनल और बैर आकन को भी प्रेस कर दें ताके जो मेरी न्यू वीडियोस है अनकी नोटिफ्यकेशन आपको टाइम पर बल सके हैं तो मैं इसमें मिक्स करती हूं तो यह मैंने डाल दिया है वाला धीक है और इसको डालने के बाद जो है वह वह थी मिनिट्स पकाना है थोड़ा कम डाला है क्योंकि इसका थो अरो माहै वह थोड़ा स्ट्रॉंग है तो इसलिए है ठीक है तो अब जब ये फाइनली तयार हो जाएगी तो मैं इसको ड्राइफ्रू डाल केस में आप लोगों को भर एड़ दिखाऊंगी ठीक है अब ये पक रही मैंने आपको सोचा दिखा दूँ कि ये क्या माद डलने के पाद कैसा इसका कलर आता है यसे मैंने कम अगर जितना डालूंगी तो जादा तेज कलर आएगा ठीक है मेरे साफ से कलर भी ठीक है तो गाइस ये है फाइनल कलर मैंने वैसे जल्दी उतारली और डाला भी जो है वह कमी था लेकिन दिस इस गुड ठीक है ये गुड है क्योंकि हमारे पर इतना टाइम ही होता कि हम प् किश्मीरी तो ये अच्छी चीज है और ये आप लोगो को रेडिमिन मिल जाती है तो नौट बैड ठीक है और वैसे न रिकमेंट किया था कि इसके अंदर जो है हमने मिल्क पैक यूज करना है मैंने जो हमारा नॉर्मल लाता है दूद वो यूज किया लेकिन फिर भी ये ग लोगाती रहती हूं तो यह मुझे अच्छा लगा है तो मैं जरूरी से रिकमेंट करूंगी ठीक है और यह आप लोगों देख सकते हैं यह पिंक टी और यह इस तरह से स्वेर पूरा बनावाग करीमी का है यह और तरीका भी दिया वह चाय बनाने कश्मीरी चाय बनाने का तरीका तो जिसकी शेर्फ लाइफ तीन महिने के यह रैपर इसका थोड़ा सा उतर गया है और वाकि पांच व्रेंड में बन जाती है तो लीत असरे यह रेकुमेंड़ है ठीक है और प्लीज सब्सक्राब तो माई चानल और बेल आइकान को प्रेस कर दें ताके आपको आपको पांच मया था जब लुक माँ यह रापता है यह राप ताके भी व्रे मेंग है खेंगा है और वाकता है 6 devoर जोंजा है यह मम महिनों को प्रेस कर दो दोड़ा